हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे applied physics फर्स्ट के पाँचवें चैप्टर के बारे में, जो है ग्रहों तथा उपग्रहों की गति, ठीक है? Motion of the planet and the satellites, ठीक है? ग्रह और उपग्रह की गति मतलब दोनों गति कैसे करते हैं, ठीक है? तो सबसे पहले हम इसके अति लघु उत्तरीय प्रश्न के बारे में डिस्कस करेंगे, जो हमारे छोटे छोटे प्रश्न हैं, आप इनको वीडियो रोक करके सबसे पहले रीड कर लीजिए, ठीक है? ये आपके क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट होता है, उसके बाद आप इनको वीडियो रोकिए और एक एक करके अच्छे से पढ़िए, ठीक है? और ये सारे क्वेश्चन आपके अति लघु उत्तरीय प्रश्न है, यानी काफ़ी छोटे छोटे प्रश्न हैं, ठीक है? आप इनको वीडियो रोक करके अच्छे से पढ़ लीजिए, ठीक है? उसके बाद लघु उत्तरीय प्रश्न में आपके अति लघु उत्तरीय प्रश्न में सोलह प्रश्न थे जिसको आपने पढ़ लिया होगा, ठीक है? उसके बाद गुरुत्वीय त्वरण और सार सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक में संबंध स्थापित करना है, ठीक है? ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप कभी भी मिस मत कीजिएगा, ठीक है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है? इसको अच्छे से रीड कीजिए, ठीक है? देखिएगा इस इस वीडियो में मैं पूरे चैप्टर का एनालिसिस करने के बाद मैं आपको बता रहा हूँ कि कौन सा मोस्ट इम्पोर्टेंट है और कौन सा आपका वैसे थ्योरली पढ़ लेना है, ठीक है? ये सारे क्वेश्चन आप ऐसे पढ़ लीजिए, नॉलेज के लिए ज़रूरी है, ठीक? और एक चैप्टर में मैं आपको दो से तीन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बताऊंगा, ठीक है? मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आपको मिस नहीं करना है, ठीक है? बाकी आप अच्छे से पढ़ लीजिए, ठीक है? जो आपको समझ में आए उसको आप अच्छे से रीड कीजिए। लेकिन हर चैप्टर में जो मैं मोस्ट इम्पॉर्टेंट बताऊंगा, तीन से चार क्वेश्चन बताऊंगा, उसको आप कभी मिस मत कीजिएगा, ठीक है? क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैंने एनालिसिस करके उसको प्राप्त किया है, ठीक है? ये आप वीडियो रोक करके इनको अच्छे से रीड कर लीजिए, ठीक? जैसे आपका ये ध्रुवीय उपग्रह क्या है, इसके उपयोग क्या है, ये क्वेश्चन आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है? आप इसको मिस मत कीजिएगा, एग्जाम के पहले इसको देख करके ज़रूर जाइएगा, ठीक है? ये सारे क्वेश्चन आप पढ़ लीजिए अच्छे से, ठीक है? ये सारे क्वेश्चन हैं आपके, आप इनको अच्छे से वीडियो रोक करके रीड कीजिए। उसके बाद यहाँ से आपका न्यूमेरिकल शुरू हो जाता है, ठीक है, इसी चैप्टर का। तो न्यूमेरिकल भी आपको अच्छे से लगा के जाना है, ठीक है? सबसे पहले हमें क्या करना है, पहले एक बार देख के लगाना है न्यूमेरिकल को, फिर बिना देखे लगाने का प्रयास करना है, ठीक है?
तभी आप लगा पाओगे। एक एक न्यूमेरिकल को पाँच पाँच बार लगाइए, ठीक? ठीक है। उसके बाद आपका सोलहवां न्यूमेरिकल न्यूमेरिकल नहीं, ये आपका निगमन करना है। मुझसे आप लिखित ले लीजिए, ये वाला क्वेश्चन लिखित ले लीजिए। अगर ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में ना आए तो आप हमारे चैनल को डिसलाइक कर दीजिएगा। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 2022 में आपको देखने को ज़रूर मिलेगा, ठीक है। उसके बाद आपका ये दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आ गया, ये भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में देखने को आपको मिल जाएगा, ठीक है। जहाँ जहाँ पक्का लिखा है, पक्का का मतलब यही है कि ये पक्का आएगा ही 2022 में, ठीक है, इसको आप मिस मत कीजिएगा, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इनको आप वीडियो रोक करके धीरे धीरे अच्छे से पढ़ लीजिए, ठीक है। ये सारे वीडियो, ये सारे क्वेश्चंस हैं, आप इनको समझिए, ठीक है। आंसर ये भी इम्पोर्टेंट है, पलायन ऊर्जा और पलायन वेग में क्या अंतर है, ठीक है। ये सब अच्छे से आप रीड कीजिए, ठीक है, वीडियो रोक करके। आपको पता ही होगा इस वीडियो को बनाने का हमारा उद्देश्य आपको कंटेंट प्रोवाइड करना है, ठीक है। जिन बच्चों के पास बुक्स नहीं है, टेन ईयर नहीं है, क्वेश्चन बैंक नहीं है, उनको मैं कंटेंट प्रोवाइड कर रहा हूँ, ठीक है। वो वीडियो रोक करके एक एक क्वेश्चन को लगाएं, ठीक है, और पढ़ें, तभी उनका अच्छा नंबर आएगा, ठीक है। और जो मैंने मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बना-, बताया है उसको कभी भी मिस ना करें, ठीक है। अब जैसे मैं ये पांचवा क्वेश्चन बता रहा हूँ, ये भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आपको देखने को मिल जाएगा। हंड्रेड परसेंट श्योर रहिए, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आपको मिलेगा, ठीक है। उसके बाद ब्लैक होल सिद्धांत भी आपको मिल सकता है, ठीक। उसके बाद आपका आ गया बहुविकल्पीय प्रश्न, ठीक है, इनको भी आप देख लीजिए एक एक नंबर के, ठीक है। इस प्रकार से आपका ये चैप्टर यहाँ पे एंड हो गया, ठीक। ये ग्रहों और उपग्रहों की गति आपका यहाँ पे समाप्त हो गया, ठीक है। अब हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे applied physics फर्स्ट के छठवें चैप्टर के बारे में, जो है पदार्थों के गुण, प्रॉपर्टी ऑफ द मैटर, ठीक है। पदार्थों के गुण कौन-कौन से हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है, जो हमारा applied physics का छठवां चैप्टर है, ठीक है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, और इससे पहले की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जा जाइए और वहाँ से देखिए, ठीक है। जय हिंद, जय भारत।